Hello friends, welcome to Examdrive. आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं GRSE यानी कि Garden Reach Shipbuilders and Engineers Limited की तरफ से एक और न्यू रिक्रूटमेंट आउट किया गया है। अभी कुछ दिनों पहले GRSE की तरफ से परमानेंट वैकेंसी निकला हुआ था जो कि Diploma कैंडिडेट्स के लिए था। वहाँ पे कुछ ही ब्रांचेस एलिजिबल थे, तो अगर आपका उसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया नहीं था, यानी कि क्वालिफिकेशन वाइज आप उसमें एलिजिबल नहीं थे या फिर आपका ट्रेड वाइज एलिजिबल नहीं था ब्रांच वाइज, तो आप यहाँ पर ट्राई कर सकते हैं। बेसिकली यहाँ पर जो अप्रेंटिसशिप आपका निकला हुआ है एक साल के लिए रहने वाला है, ये आपका परमानेंट वैकेंसी नहीं है। तो अगर आप इसमें ट्राई करना चाहें तो ट्राई कर सकते हैं। स्टाइपेंड वगैरह के बारे में डिटेल में डिस्कस कर लेंगे, कहाँ कहाँ के लिए है, कौन कौन से लोग एलिजिबल है। तो आपका अगर घर के आसपास का होगा तो आप यहाँ पे ज़रूर अप्लाई कीजिएगा। बात कर लेते हैं ऑफिशियल Notification के बारे में, तो यहाँ पे देख सकते हैं ये आपका ऑफिशियल Notification है। लिंक इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स आपको मिल जाएगा, आप चाहे तो Official Website से भी डाउनलोड कर सकते हैं। अब यहाँ पे स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो यहाँ पे सबसे पहले आपको ITI, then Diploma, then आपका B.Tech, तीनों के लिए यहाँ पे आपका वैकेंसी निकला हुआ है और आपका 10th के लिए भी वैकेंसी है। तो नॉर्मल जो अपना 10th किया हुआ है वो लोग भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, बस आप एज लिमिट में आने चाहिए। अब यहाँ पे ट्रेड अप्रेंटिस की बात करें ITI candidates का, तो टोटल 163 वैकेंसी है। आपका ट्रेड्स की बात करें तो यहाँ पे ट्रेड आपको मेंशन कर दिया गया है, देख सकते हैं यहाँ पे आपका ट्रेड्स। सो यहाँ पे मैं आपको रख दे रहा हूँ ट्रेड्स। यहाँ पे fitter, welder, electrician, machinist, pipe fitter, carpenter, draughtsman, आपका पासा, then electronic mechanic, then painter, then mechanic diesel, then fitter, secretarial assistant, mechanic machine tool maintenance, information and communication technology system maintenance, then refrigeration and air conditioning mechanic. तो इन सब ट्रेड्स में यहाँ पे ITI लोग एलिजिबल है। यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका जो अप्रेंटिसशिप का लोकेशन होगा यहाँ पे मेंशन कर दिया गया है। आप किस ट्रेड में अप्लाई करेंगे तो आपका कहाँ पे लोकेशन होगा। तो लोकेशन वाइज अगर आप एलिजिबल तो आप ट्राई कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। नेक्स्ट अब बात कर ली यहाँ पे, तो आपका मैंने जैसे पहले ही बताया आपका 10th वाले लोग भी यहाँ पे एलिजिबल है, कुछ वैकेंसी है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ट्रेड अप्रेंटिस जहाँ पे फ्रेशर्स लिखा हुआ ये आपका 10th वालों के लिए। तो यहाँ पे 10th में टोटल 40 वैकेंसी है। अब ट्रेड्स की बात करें तो 10th में ऐसा कोई ट्रेड्स होता नहीं है, तो इस ट्रेड में आपको जो अप्रेंटिस होगा वो इस ट्रेड्स में आपको एडमिशन मिलेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपका fitter, welder, then electrician, then pipe fitter, then machinist. तो इन सब में से आपको किसी एक में आपको मिलेगा जब आपका यहाँ पे सिलेक्शन होगा। तो यहाँ पे जो अगर आप ITI कर रखे तो not eligible है इस वाले में, ट्रेड अप्रेंटिस फ्रेशर्स में। अगर आपने ITI किया है तो आपको फर्स्ट वाले में फिल करना रहेगा, यहाँ पे ट्रेड अप्रेंटिस एक्स ITI में यहाँ पे आपको फिल करना रहेगा। नेक्स्ट अब बात कर लिया आपका Diploma कैंडिडेट्स के बारे में, तो यहाँ पे देख सकते हैं आपका Diploma टेक्नीशियन अप्रेंटिस है। डिसिप्लिन वाइज बात करें कौन कौन से लोग एलिजिबल है, तो टोटल पहले बता दें 30 वैकेंसी हर एक ब्रांच को, हर एक डिसिप्लिन को मिला के। अब यहाँ पे बात करें अलग अलग, तो यहाँ पे मैकेनिकल में mechanical engineering, then mechanical and production दोनों ही एलिजिबल है। उसी तरह इलेक्ट्रिकल में electrical, then electrical and electronics eligible है। इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में electronics and telecommunication and electronics and communication दोनों ही एलिजिबल है। सिविल में civil, then civil and structural, then structural, तो ये तीन ब्रांच यहाँ पे एलिजिबल है। सो यहाँ पे देख लीजिएगा आप, डिटेल नहीं बताया गया है कि आपका किस ब्रांच में कितनी वैकेंसी है, बट यहाँ पे आपको ओवरव्यू दे दिया गया है।
सो यहाँ पे ये चीज़ मेंशन है 2020, 21 और 22 के अगर आप कैंडिडेट से पास आउट तो आप यहाँ पे एलिजिबल है। अगर 2020 से पहले के तो आप नॉट एलिजिबल है। तो अप्रेंटिसशिप का रूल होता है लास्ट तीन ही साल के जो लोग पास आउट हो वही लोग एलिजिबल रहते हैं। तो यहाँ पे ये बेसिक सा रूल है जो हर अप्रेंटिसशिप में आपका रहता है। नेक्स्ट अब बात कर ले आपका बीटेक वालों का, तो यहाँ पे देख सकते हैं आपका ये आपका ग्रेजुएट अप्रेंटिस है, टोटल सिक्सटीन वैकेंसी है, हर एक ब्रांच, हर एक डिसिप्लिन, हर एक कैटेगरी को मिला के। अब बात करें ग्रेजुएट यानी कि बीटेक में, तो यहाँ पे mechanical, then electrical, then computer science and information technology, then civil. तो ब्रांच जिसका जिसका था सबका सेम है, बस यहाँ पे computer science and information technology अलग से आ गया है। तो यहाँ पे computer science, then computer technology, then information technology, ये तीनों यहाँ पे एलिजिबल रहने वाले हैं। डिटेल नहीं बताया गया है किस ब्रांच में कितनी वैकेंसी है, आपको एक ओवरव्यू यहाँ पर भी दे दिया गया है। यहाँ पर भी सेम क्राइटेरिया 2020, 2021, 2022, इन तीनों साल में से अगर किसी एक में आप पास आउट हुए तो आप यहाँ पे एलिजिबल है। 2020 से अगर आप पहले का पास आउट हुए तो आप नॉट एलिजिबल है। एज लिमिट की बात करें तो यहाँ पे जो आपका ITI है और 10th है उसका आपका एज लिमिट यहाँ पे आप देख लीजिए। ITI का यहाँ पे एज लिमिट 25 ईयर्स है मैक्सिमम, देन आपका 10th का एज लिमिट 20 ईयर्स है मैक्सिमम, देन आपका यहाँ पे टेक्नीशियन यानी कि Diploma का आपका 26 ईयर्स है मैक्सिमम और आपका B.Tech का भी 26 ईयर्स है मैक्सिमम। तो एज लिमिट का ध्यान देंगे। ये सारा एज लिमिट मैंने आपको जनरल कैटेगरी के लिए बताया। अगर आप किसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको यहाँ पे एग्जाम्पशन मिल जाएगा। अब एक चीज़ यहाँ पे अप्लाई करने के लिए यहाँ पे एलिजिबल में आपको यहाँ पे मेंशन किया गया है कि अगर आप एलिजिबल अप्लाई करना चाहते हो सबसे पहले आपको अप्रेंटिसशिप के पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करना होगा। जैसे कि पोर्टल का सारा यहाँ पे नीचे मेंशन कर दिया गया है। ITI है तो आपको अप्रेंटिसशिप इंडिया में आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। ट्रेड अप्रेंटिस है आपका तो इसमें भी आपको अप्रेंटिसशिप इंडिया यानी कि 10th और ITI दोनों अप्रेंटिसशिप इंडिया में रजिस्ट्रेशन करेंगे। Diploma है आपका या फिर B.Tech है तो आपको MHRD NATS के पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करना होगा। तो ये चीज़ यहाँ पे मेंशन कर दिया गया है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको एक अल्फा न्यूमेरिक नंबर मिल जाएगा, रजिस्ट्रेशन नंबर, वही आपका इंपॉर्टेंट होता है यहाँ पे किसी भी अप्रेंटिसशिप को एग्जीक्यूट करने में। अब उसके बाद आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको Official Website पर भी लिंक मिल जाएगा। लिंक अभी एक्टिवेट हुआ नहीं है, लिंक एक्टिवेट हो जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं इस वेबसाइट पे आपका आ जाएगा और यहाँ से आप अप्लाई कर सकते रहेंगे। उस आपको जो नंबर मिला है उसको यहाँ पे फिल करना रहेगा किसी एक कॉलम में, जब मांगा जाएगा अप्रेंटिसशिप पोर्टल का रजिस्ट्रेशन नंबर तब। सो अब बात करें यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में, तो सिलेक्शन का क्लियरली मेंशन है, आपका सिलेक्शन आपका मेरिट के बेस पे होने वाला है, जिसका परसेंटेज सबसे हाई रहेगा उसका सिलेक्शन के चांसेस सबसे ज़्यादा रहने वाले हैं। नेक्स्ट अब बात कर ली यहाँ पे आपका स्टाइपेंड के बारे में, तो स्टाइपेंड यहाँ पे देख सकते हैं उसका टेबल यहाँ पे मेंशन कर दिया गया है किसका आपका कितना रहेगा स्टाइपेंड। तो ट्रेड अप्रेंटिस जो 10th वाला है तो 10th में दो साल का रहता है, तो एक साल आपको छः हज़ार मिलेगा फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर आपको छः हज़ार छः सौ मिलेगा।
उसके बाद ITI की बात करें तो ITI में यहाँ पे सेवन थाउजेंड कुछ पोस्ट में मिलेगा और कुछ पोस्ट आपका रहता है जिसमें सेवन थाउजेंड सेवन हंड्रेड मिलता है। तो डिपेंडिंग आपका पोस्ट के ऊपर ITI का जो आपका वेरी करता है। नेक्स्ट अब बात कर ले आपका Diploma का। Diploma आपका लोकेशन वाइज यहाँ पे मेंशन किया गया है। अगर रांची में आपका होगा तो आपको नाइन थाउजेंड मिलेगा और अगर आपका कोलकाता में होगा तो आपको टेन थाउजेंड मिलेगा। तो ये आपका लोकेशन वाइज यहाँ पे आपको स्टाइपेंड मिलेगा। Then बात कर ले आपका ग्रेजुएट अप्रेंटिस बीटेक का, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बीटेक में आपको फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ मिलने वाला है। तो जिन लोगों का घर के आसपास होगा वो लोग ट्राई कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सारी लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। अगर आप एलिजिबल रहेंगे तो अप्लाई ज़रूर कर दीजिएगा। अप्लाई का लिंक जो एक्टिवेट होगा वो आपको सोलह तारीख को सुबह दो बजे से हो जाएगा, मतलब कि दोपहर दो बजे से होगा और लास्ट आपका पाँच तारीख आठवां महीना आपका रात के बारह बजे तक चलेगा। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रहेगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।